इसे हो दोस्तों कल इंजिनियरिंग कॉलेज में आये थे यहाँ पे स्रिफ कल ब्रैकेट लगा था तो वो वीडियो हम नहीं बनाए और ब्रैकेट लगाने का कौन वीडियो दिखा था तो आज जो है सब आउट्डोर चड़ेगा और पाइप करिक्शन होगा तो आज फिर से चले आएं इंजिनियरिंग कॉलेज और एक बंदा और आना था सर्विस सेंटर से लेकिन अभी तक पहुंचा नहीं है तब तक हम यह जो ब्रैकेट लगाए हैं पाइपिंग कर लेते हैं सिर्फ आउट्डोर चलाना रहे जाएगा और रसी भी नहीं हमारे पास बंदा आए प्रड़त बंदाना रहे जाएपिंग कर दाला रहे जाएपिंग कर्दोर चलाना रहे हैं। पाइपिंग कर दिये हैं पाइप बस जोड़ना ही था जोड़ दिये तब तक भाईया आ गए हैं अब यह कहरां कि अकेले आउर्डर को उठा के रख देंगे उपर देखते हैं अकेले कैसे चड़ता है झाल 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 कर दो कर दो आखिरकार किसी तर यह एक आउट्डोर यूनिट जो चड़ गया इतना मुश्किल जगह पहे कि जान लीकल गया उपर से जैसे लग जा था कि गिर जाएगा तब गिर जाएगा क्योंकि जगह ही नहीं यह वहाँ पे एक जासक अच्छा जी है तेक रहें खड़े होने में बनी इधर दो उधर दो उपर ऐसे ही लगाना है तो देखते रहें लगाते जा रहें करब मराएगा, दो बनी पासके लुपर ऑाएगागाना है जाएगा टासके तो आचकी लगाना है और दो दो डरोड़े है आजाना है, ऑड़ पागमावा जेचिएा है एक ह म piace मापना उस्म्टार की झाल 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 इस तरफ का जो है पांचो यूनिट जो इंस्टोल हो चुका है देख रहे हैं और इस तरफ छे यूनिट लगना है तो एक का तो अभी ब्रैकेट भी नहीं ठुकाया है यूज दिन ब्रैकेट घट गया था तो आज ब्रैकेट आया है तो जब आया है तो सूचे पहले यूनिट सभी चढ़ा देते हैं अब ब्रैकेट लगाएंगे और एक यूनिट बचा हुआ है उनको भी चढ़ाएंगे य लाश्ट बस आचा ठीक शेविजया तो आज का ये छैयों यूनिट जो है चड़ गया एक ब्रैकेट ठोका गया था तो आज इधर का जो है काम कंप्लीट हो गया उदर बबलु भया कुछ बूल रहे हैं काफी भीर वाला था काम और तरह रेश्की वे था वहां जगड़ी नित्या खड़ी खड़ा होने का तो किस है तो वह भी कल कंप्लीट हो जाएगा एक यूनिट हो गया दो तीन चार उसके बगल में पांच और सबसे लाश्ट च्छे च्छे यूनिट आज उपर चड़ गया तो आज का काम आज यहीं तक समाप्त करेंगे और ब्लोग को भी यहीं तक समाप्त करेंगे वीडियो है अजर।